तो hey guys, welcome you to 7inspires। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ITC के रिजल्ट के बारे में। इनका रिजल्ट कैसा रहा, प्रॉफिट कितना रहा, इन सब बारे में हम बात करेंगे और फिर इस बारे में भी बात करेंगे कि आपको ये बाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, और जिन्होंने अभी ख़रीद रखा है उन्हें होल्ड करना चाहिए या फिर क्या करना चाहिए, उस बारे में भी बात करेंगे। और स्विंग ट्रेडिंग के हिसाब से ये कैसा रहेगा वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। शुरू करने से पहले आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करिएगा, उस पर हम ऐसे ही न्यूज़ मार्केट के टाइम पर लाते रहते हैं। तो हम सबसे पहले बात करते हैं इनके रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की। तो यहाँ पर देख सकते हैं सारे फिगर्स करोड़ में हैं और ये इसी क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल के जून वाले क्वार्टर का रिजल्ट है, यानी कि ये ईयर ऑन ईयर डेटा हो गया। ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, यानी मार्च वाले क्वार्टर का रिजल्ट है। तो ये रहा ईयर ऑन ईयर और ये रहे, ये रहा क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की अगर हम बात करें तो वो रहे हैं इनके बारह हज़ार छः सौ पचहत्तर करोड़ रुपए से घटकर हो गए हैं दस हज़ार चार सौ अठहत्तर करोड़ रुपए। तो अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। आप यहाँ पर देख सकते हैं लगभग दो हज़ार करोड़ की हमें गिरावट देखने को मिली है। और पिछले क्वार्टर में इनके रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस देखते, देख सकते हैं बारह हज़ार पाँच सौ साठ करोड़ रुपए थे। तो यहाँ पर डेकलाइन देखने को मिला है हमें कितना, ये वाला डेकलाइन होता है इनका सत्रह परसेंट के आसपास हमें डेकलाइन रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस में देखने को मिला है। अब इनकी टोटल इनकम की अगर बात करते हैं तो ग्यारह हज़ार चार सौ तीन करोड़ रही है, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में थी तेरह हज़ार तीन सौ पाँच करोड़ रुपए। तो अच्छा खासा अमाउंट डिक्रीज हुआ है इनके इनकम में। और पिछले क्वार्टर में तेरह हज़ार दो सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए थी, तो पिछले क्वार्टर की अपेक्षा भी इनमें डिक्रीजमेंट देखने को मिला है। और आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एक्सपेंसेस की। तो एक्सपेंसेस में हम टोटल एक्सपेंसेस की बात करते हैं, वो रहे हैं सात हज़ार नौ सौ सड़सठ करोड़ रुपए, जो कि पिछले साल इसी क्वार्टर की अपेक्षा कम है। पिछले साल थे आठ हज़ार एक सौ तेरह करोड़ रुपए और पिछले क्वार्टर से तो सिग्निफिकेंटली बहुत कम नज़र आए हमें। यहाँ पर देख सकते हैं आठ हज़ार चार सौ चौरासी करोड़ थे पिछले क्वार्टर में, जो कि घट के सात हज़ार नौ सौ सड़सठ करोड़ रुपए बचे हैं। अच्छी बात है, अपने अपने टूल्स का और रिसोर्सेज का सही से इस्तेमाल कंपनी कर रही है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं profit before exceptional item and tax की, तीन हज़ार चार सौ पैंतीस करोड़ रुपए, और जो पिछले साल इसी क्वार्टर में था पाँच हज़ार एक सौ इक्यानवे करोड़, और पिछले क्वार्टर में यहाँ पर देख सकते हैं चार सौ, चार हज़ार सात सौ तैंतालीस करोड़ रुपए। तो लगातार यहाँ पर हमें कमी देखने को मिली है, ईयर ऑन ईयर तो भारी कमी देखने को मिली है और क्वार्टर बाई क्वार्टर भी अच्छी खासी हमें कमी देखने को मिल रही है। अब हम बात कर लेते हैं प्रॉफिट फॉर द पीरियड यानी कि नेट प्रॉफिट की। तो नेट प्रॉफिट रहा है दो हज़ार पाँच सौ सड़सठ करोड़ रुपए, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में था तीन हज़ार चार सौ छत्तीस करोड़ रुपए। तो प्रॉफिट में हमें डेक्लाइन देखने को मिला है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर पर भी हमें देखने को मिला है। पिछले साल कितना था, तीन हज़ार नौ सौ छब्बीस करोड़ रुपए पिछले क्वार्टर में, मार्च वाले में। तो यहाँ पर भी हमें डिक्रीज देखने को मिला है। तो ये डिक्रीजमेंट रहा है ईयर ऑन ईयर। अगर हम डिक्रीज की बात करें कितना डिक्रीज हुआ है, तो वो रहा है छब्बीस परसेंट के आसपास। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं बेसिक ईपीएस के बारे में, यानी कि अर्निंग पर शेयर इनका कितना रहा है। तो यहाँ पर अर्निंग पर शेयर में भी डिक्रीज होता हुआ दिखाई दे दिया है, क्योंकि बेसिक सी बात है अगर अर्निंग ही कम हो जाएंगी तो अर्निंग पर शेयर तो कम होगा ही होगा। पिछले क्वार्टर में हमें तीन दशमलव एक चार रुपये नज़र आया था और पिछले साल जून वाले क्वार्टर में दो दशमलव सात चार नज़र आया था और इस बार के क्वार्टर में सबसे कम नज़र आया हमें दो दशमलव जीरो चार रुपये। तो लगातार ईपीएस में भी कमी हुई है, रेवेन्यू में भी इनके कमी देखने को मिली है और प्रॉफिट में भी हमें कमी देखने को मिल रही है। एक बार ये देख लेते हैं कि एक्सपर्ट्स ने कितना अनुमान लगाया और भी बाकी चीज़ें जो इस टेबल में हमने नहीं कवर की हैं वो भी कवर करते हैं। तो मैं यहाँ पर आपको लेके आया हूँ इकोनॉमिक टाइम्स के एक आर्टिकल पर, जिसमें बताया गया है ITC के रिजल्ट के बारे में। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्टैंड अलोन प्रॉफिट कितना गिरता हुआ नजर आया, छब्बीस परसेंट के आसपास गिरता हुआ नजर आया है। तो इन्होंने स्टैंड अलोन फिगर दे रखे हैं, अपन ने देखे थे कंसोलिडेटेड फिगर्स। ईटी नाउ ने क्या प्रोजेक्ट किया था इनका फिगर दो हज़ार तीन सौ बानवे करोड़ और इनका आया कितना है दो हज़ार तीन सौ बयालीस करोड़। तो कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और भी चीज़ें देखते हैं, हम नीचे आते हैं यहाँ पर और यहाँ पर इबिटा देखते हैं, earning before tax depreciation amortisation. तो यहाँ पर ये रहा है इनका दो हज़ार छः सौ छियालीस करोड़ रुपए। और यहाँ पर मार्जिन देख सकते हैं, मार्जिन रहा है इनका सत्ताईस दशमलव आठ परसेंट और जो एस्टिमेट किया था पोल में ईटी नाउ के वो रहा था इकतीस परसेंट। तो मार्जिन एक्सपेक्टेड था जो उससे कम आया है। इसी आर्टिकल में इन्होंने नीचे दे रखा है कि the impact of COVID nineteen will not be significant, यानी कि कोविड नाइन्टीन का इम्पैक्ट इन पर कम पड़ा है, इन्होंने एक पॉजिटिव बात कही है। अब मैं एनएसई की वेबसाइट पर आ गया हूँ और यहाँ देखते हैं इन्होंने चौबीस तारीख को यानी पिछले ट्रेडिंग डे कैसा इन्होंने परफॉर्म किया था, कैसा इन्होंने कारोबार किया, तो वो देख लेते हैं। एक क्लोज हुआ है one ninety nine point eight five रुपये पर और प्रीवियस क्लोज था दो सौ पॉइंट सत्तर और आज मतलब इस ट्रेडिंग डे में ओपन हुआ था दो सौ एक रुपये पर। हाई भी दो सौ एक पॉइंट सत्तर लगाया था और लो गया था one ninety seven point three zero पर। आप यहाँ देख सकते हैं अभी भी बाई में क्वांटिटी लगी हुई है आठ हज़ार दो सौ तेरह क्वांटिटी। आप देखते हैं इसकी डिलीवरी पोजीशन हमें कितनी देखने को मिली है। तो अगर डिलीवरी पोजीशंस की हम बात करते हैं तो यहाँ पर टोटल क्वांटिटी यहाँ पर हमें ट्रेड होती हुई देखने को मिली थी छः करोड़ एक लाख पचासी हज़ार पाँच सौ तीन और जिसमें डिलीवरेबल क्वांटिटी थी तीन करोड़ अस्सी लाख अंठानवे हज़ार तीन सौ और डिलीवरेबल क्वांटिटीज़ का परसेंटेज था तिरसठ पॉइंट थ्री जीरो परसेंट, जो कि अच्छा परसेंटेज था। एक बात और है, इन्होंने कोई भी डिविडेंड अनाउंस नहीं किया है। आपको पता होगा छः जुलाई को इन्होंने डिविडेंड अनाउंस किया था, तो एक साल में एक ही बार जनरली डिविडेंड देते हैं, तो अभी कोई डिविडेंड इन्होंने अनाउंस नहीं किया है। अब आते हैं सीधे इसके चार्ट पर और देखते हैं कि आपको ख़रीदना चाहिए नहीं ख़रीदना चाहिए या फिर ले रखा है तो होल्ड करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये सारी बातें हम देखते हैं।
और बात करते हैं इसमें शेयर लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। तो सबसे पहले जिन्होंने होल्ड करके रखा है वो भी होल्ड करके रख सकते हैं, अभी ऊपर नहीं जाने वाला है। जिन्होंने ऊपर की प्राइस में हम बाई किया था, मैं उनकी बात कर रहा हूँ पर्टिकुलरली, क्योंकि आप देख सकते हैं जिन्होंने मार्च से पहले बाई किया था तो इसकी प्राइस लगभग 212, 213, 14 के आसपास चल रही थी। हाँ, अगर वो लोग वो लोग सोच रहे हैं कि भाई इसमें ज़्यादा मूव नहीं कर रहा है और हम प्रॉफिट नहीं बना पाएंगे उतना, तो आप निकाल सकते हैं उस मामले में, अगर आपको इसकी स्लो मूवमेंट पसंद नहीं आ रही है तो। और जो लोग नए एंटर करना चाहते हैं वो एक लॉन्ग टर्म विजन लेके इसमें एंटर करें। इस कंपनी ने देखो मार्च में इन्होंने लो बनाया था अपना, जो 16-17 मार्च के 13 मार्च के आसपास इन्होंने लो बनाया था, एक सौ पचास रुपये के आसपास इन्होंने लो बनाया था। और यहाँ पर हाई गया है, यहाँ देख सकते हैं अभी पिछले दिनों में ही हाई गया है, दो सौ आठ रुपये का हाई लगाया था इन्होंने सात जुलाई के आसपास। बहुत स्लो मूव कर रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आप लॉन्ग टर्म का विजन रखते हैं तो इन्वेस्ट कर सकते हैं। और मंडे को क्या होने वाला है इस स्टॉक में, तो मुझे नहीं लगता कि कोई ख़ास असर पड़ेगा। अगर गिरेगा भी नीचे ज़्यादा ड्रास्टिकली तो गिरेगा नहीं, अगर गिरता है तो रिकवर हो जाएगा, ट्यूसडे तक तो आराम से रिकवर हो जाएगा। आपको थोड़े शॉर्ट टर्म में पैसे चाहिए, प्रॉफिट चाहिए, तो आप कोई फास्ट मूवर शेयर की तरफ देख सकते हैं। ये थी वीडियो ITC के रिजल्ट के बारे में, मेरा क्या व्यू है उस बारे में। तो thank you for watching.